Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, welcome to Anagha Arts. आज हम ये वाली rangoli बनाएंगे, तो उसके लिए हमने पहले वाइट कलर की rangoli से इस तरह से फूल का आकार बना लेना है। इस तरह मैंने पांच पंखुड़ियाँ बना ली है इस फूल की। इसके बाद मैंने एक छोटी सी छलनी की मदद से यहाँ पे रेड कलर भरा है। ये मैंने डार्क वाला रेड कलर लिया है। सभी पंखुड़ियों में इस तरह से हमने भर लेना है। कॉर्नर की साइड हमने छोड़ दी है। हर एक पंखुड़ियों में बीच के पार्ट में हमने इस तरह से कलर भर लिया है। अब दो पार्ट रेड कलर और एक पार्ट ब्लैक कलर लेके जो डार्क सा शेड बनता है वो शेड बना के हमने हर एक पंखुड़ियों के साइड से आउटर आउटर साइड में इस तरह से हल्का सा भर लिया है कलर। यहाँ पे ये कॉर्नर के साइड में भरना है और हल्का सा पहले वाले कलर पे स्प्रेड करते जाना है हमें। अब मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर लेके इस तरह से ये बॉर्डर कर लिया है पंखुड़ियों को। बॉर्डर करके हल्का सा बॉर्डर, जहाँ पे बॉर्डर किया है वहाँ पे हल्का सा ब्लैक कलर हमने शेड कर लेना है। अब सेंटर के पार्ट में मैंने यहाँ पे डार्क वाला ऑरेंज कलर लेके रेड कलर के बाजू में इस तरह से स्प्रेड कर लिया है सेंटर में, हल्का सा सेंटर में और थोड़ा सा पहले वाले रेड कलर पे हमने स्प्रेड कर लिया है। और उसके बाद मैंने ये डार्क वाला येलो कलर सबसे सेंटर में स्प्रेड कर लिया है। अब ब्लैक कलर लेके एक डॉट हमने सेंटर में बना लेना है और हल्का सा वो डॉट के साइड में भी ब्लैक कलर हमने स्प्रेड कर लिया है इस तरह से। अब ये मैंने यहाँ सबसे सेंटर में पैरेट ग्रीन कलर लिया है और उसके ऊपर मैंने ब्लैक कलर के अब डॉट डॉट बना लेने हैं। अब ब्लैक कलर लेके हर एक पंखुड़ियों को मैंने इस तरह से बॉर्डर कर लिया है। बॉर्डर करने के बाद मैंने हल्का सा पहले वाले शेड पे भी ब्लैक कलर स्प्रेड कर लिया है। ये होने के बाद एक्स्ट्रा का rangoli हम साफ कर लेंगे।
अब वाइट कलर लेके मैंने पत्तों का आकार यहाँ पे बना लिया है। डार्क ग्रीन कलर लेके हर एक पत्ते में इस तरह से मैंने कलर भर लिया है और जहाँ पे पंखुड़ियाँ रहती है वहाँ पे थोड़ा सा पार्ट छोड़ दिया है। वहाँ पे मैं दो पार्ट ग्रीन कलर और एक पार्ट ब्लैक कलर लेके जो डार्क शेड बनता है वो शेड मैं वहाँ पे भरूँगी। और ये पत्तों के साइड साइड से हल्का सा पहले ये पैरेट ग्रीन कलर स्प्रेड कर लिया है। और सबसे साइड वाले कॉर्नर में डार्क वाल, डार्क शेड में इस तरह से पैरेट ग्रीन कलर भर लिया है हमने। यहाँ पे मैंने उंगलियों की मदद से थोड़ा जिगजैग शेप में पत्तों का आकार बना लिया है। रंगोली साफ करते टाइम ही हाथ थोड़ा जिगजैग वे में लेना है ताकि इस तरह का पत्तों का आकार तैयार हो। सेम इसी तरह से हमने बाकी दूसरे वाले साइड में भी पत्ते बना लेने हैं। अब ये वाला शेप तैयार होने के बाद पैरेट ग्रीन कलर से ही हर एक पत्ते के सेंटर से इस तरह से बारीक से लाइंस हमने बना लेने हैं। अब मैंने यहाँ पे एक पार्ट ग्रीन कलर और एक पार्ट ब्लैक कलर लेके जो डार्क शेड बनता है उससे इस तरह से कुछ लाइंस बना लेने हैं। यहाँ पे आप कोई भी शेप में बना सकते हैं, कहीं से भी बस छोटे-छोटे इस तरह से लाइन हमें बना लेने हैं। यहाँ पे हमने इस तरह के कुछ लाइंस बना लिए हैं। अब हमने यहाँ पे दो पार्ट वाइट कलर और एक पार्ट पिंक कलर लेके जो लाइट शेड बनता है उसके इस तरह से कुछ डॉट बना लेने हैं। हर एक लाइन के आगे वाले कॉर्नर पे और कुछ बीच-बीच में इस तरह के हमने गोल गोल डॉट बना लेने हैं। सभी तरह जगह पे इस तरह से हमने बना लिए डॉट। अब हमने यहाँ पे पिंक, एक पार्ट पिंक और एक पार्ट ब्लैक कलर लेके जो डार्क शेड बनता है वो शेड लेके इस तरह से हर एक गोल डॉट के स्टार्टिंग में इस तरह से छोटे-छोटे डॉट बना लेने हैं। आ, इस तरह से सभी जगह पे बना लिए हमने। यहाँ पे हमारा रंगोली कंप्लीट हो गया है। इसको हमने इस तरह से कैंडल से डेकोरेट किया है। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कमेंट करना मत भूलिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching.